मिस्टर इंडिया जितने दिल्चस्प फिल्म है उतना ही दिल्चस्प श्री देवी का इस फिल्म में शामिल होने का किस्सा भी है बोनी कपूर मिस्टर इंडिया में सीमा के किरदार के लिए श्री देवी को साइन करना चाहते थे श्रीदेवी के प्रोफेशनल मामलों को उनकी माँ देखती थी 1984 में जब बोनी कपूर श्रीदेवी की माँ से मिलने पहुचे तो उन्होंने बोनी को कहा कि श्रीदेवी इसके लिए 10 लाख रुपे फीज लेंगी ये उस समय के हिसाब से बहुत बड़ी रकम थी जवाब में बोनी कपूर बोले मैं 11 लाख रुपे फीज दूगा आखिरकार मिस्टर इंडिया के लिए श्रीदेवी को साइन कर लिया गया इस फिल्म के साथ श्रीदेवी और बोनी कपूर का रोमांस भी शरू हुआ और 1996 में बोनी कपूर ने श्रीदेवी से शादी कर ली